दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel में स्वागत है। मेरा नाम है अनुज और मैं आपके सामने एक और वोकैब का सेशन लेकर आया हूँ। देखिए, मैं सबसे पहले आप सभी लोगों को thanks बोलना चाहता हूँ, दिल से thanks बोलना चाहता हूँ। आप लोगों का जो रेस्पॉन्स रहा बहुत अच्छा रहा। मुझे सच में उम्मीद नहीं थी कि आप लोगों का रेस्पॉन्स इतना अच्छा रहेगा, पर सच में आप लोगों का पॉजिटिव रेस्पॉन्स देख के मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई। देखिए, कुछ लोग कह रहे थे कि आ, सर प्लीज़ रूट वर्ड से कराइए। देखिए, रूट वर्ड के बारे में मैं आपको बता दूं कि रूट वर्ड से ना ज़्यादा वर्ड्स कवर नहीं कर सकते हम, दस से बारह वर्ड्स हम ही हम कवर कर सकते हैं। Mnemonic technique is best compare than root words, तो इसीलिए हमने निमोनिक टेक्निक को चुना है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कीजिए और अपना सजेशन कमेंट में दीजिए कि आपको हमारे वर्ड्स कैसे लग रहे हैं। और हमने इसमें एक दो चीज़ें ऐड की हैं, जैसे कि एग्जांपल्स ऐड किया है कि हम उस वर्ड को कैसे यूज़ करेंगे, और हमने इसमें रिवीजन ऐड कर दिया। रिवीजन का फ़ायदा ये होगा कि आप जब सब वर्ड, सारे वर्ड्स को एक बार देख लेंगे, अपने नोटबुक में लिख लेंगे, या ऐसी वीडियो देखते देखते आपको सारे वर्ड्स याद हो जाएंगे। पर लेकिन नोटबुक में लिखने का पर्पज़ ये है कि एक बार आप लिख लोगे ना तो बिल्कुल माइंड में अच्छी तरह से सेट हो जाएंगे। तो बस नोटबुक में लिखने का पर्पज़ यही है, और आपके आपके पास एक अच्छी तरह नोट्स भी बन जाएंगे ना। आप दो फ़ायदे हो जाएंगे कि आपके माइंड में अच्छी तरह सेट हो जाएंगे और एक जगह आपके नोट्स बन जाएंगे। तो बस यही पर्पज़ है। तो चलिए, आज का हमारा पहला वर्ड है मोदिकम। मोदिकम मतलब होता है किसी चीज़ की सीमित मात्रा, स्मॉल अमाउंट। तो इस वर्ड को जो हमने रिलेट किया है मोदी जी से रिलेट किया है। तो जो ट्रिक है इस वर्ड की तो क्या होगी कि मोदी कम देते हैं क्योंकि उनके पास मोदी कम है। मोदी कम मतलब क्या होता है, सीमित मात्रा, है ना। तो देखिए, बहुत अच्छी ट्रिक है वर्ड्स की, वर्ड की, और मोदी मोदी जी से बिल्कुल पूरा पूरा रिलेट कर रहा है, तो इसे तो याद करने में कोई दिक्कत ही नहीं होगी। चलिए अगले वर्ड पर चलते हैं। हमारा अगला वर्ड है टायरो। टायरो मतलब होता है लर्नर, जो लर्नर होता है, बिगनर होता है, जो नौसिखिया कहते हैं जिसे, है ना। तो इसकी जो ट्रिक है, he is tyro in tyre business, मतलब कि वो टायर के बिजनेस में अभी बिगनर है। जैसे आप फोटो में देख रहे हैं कि बंदा खड़ा हुआ है और टायर इसके कंधे पे रखा हुआ है, मतलब ये टायरो है किस चीज़ में, टायर बिजनेस में, है ना। तो I hope आपको ये वर्ड बिल्कुल याद हो गया होगा। और आप बिल्कुल इसे नोटबुक में लिख लीजिए, ऐसे बिल्कुल ऐसे करके लिख लीजिएगा जैसे टायरो ये वर्ड लिखा हुआ है, टायरो लिख के और उसके आगे मीनिंग लिखी, जैसे आ, ये लिखा हुआ है, एग्जाम्पल लिखा हुआ है कि Rakesh is still a tyro in piano, मतलब राकेश अभी पियानो बजाने में बिगनर है, है ना। तो बिल्कुल ऐसे लिख दीजिएगा, वैसे एग्जाम्पल मत लिखिएगा, ट्रिक और इसका मीनिंग लिख दीजिएगा, है ना। तो उससे आपको आसानी होगी कभी आप रिवीजन करोगे। जैसे आपका एग्जाम आ रहा है तो आप उठाओ कॉपी और सारा उठा के रिवीजन मार दो, बहुत तेज जल्दी से रिवीजन हो जाएगा, क्योंकि ट्रिक आपके सामने होंगी तो सारे वर्ड्स याद आ जाएंगे। हमारा अगला वर्ड है लुकरे। लुकरे मतलब होता है मनी, करेंसी, पैसा, है ना। तो इसे जो हमने वर्ड को रिलेट किया है वो हमने फुकरे से रिलेट किया है। देखिए, फुकरे मूवी सबने देखी होगी। फुकरे में वो चारों पैसों के पीछे भागते रहते हैं और हमेशा पूरी मूवी के अंदर उनके पास पैसों की किल्लत होती है। तो बस इसी से हमने रिलेट कर दिया कि लुकरे फुकरे, है ना, कि फुकरे हमेशा लुकरे के पीछे भागते रहते हैं, पैसों के पीछे भागते रहते हैं, है ना। याद हो गया होगा, बिल्कुल आराम से याद हो गया, कोई दिक्कत नहीं होगी वर्ड में। लुकरे फुकरे पूरा पूरा रिलेट कर रहा है ना, बहुत आराम से याद हो जाएगा। चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं।
अगला वर्ड है हमारा कोमली। कोमली मतलब होता है ब्यूटीफुल लेडी, सुंदर। देखिए कमली कमली सॉन्ग सुना होगा सबने, जरूर सुना होगा ना, सुना है ना, हाँ सुना होगा। तो इसकी जो ट्रिक बनाई है हमने, कमली सॉन्ग में कैटरीना कैफ बहुत कोमली लगी हैं, सुंदर लगी हैं। देखिए आप देख रहे हैं फोटो में कि कैटरीना कैफ, वही फोटो हमने उठाया है कमली सॉन्ग से ही, बिल्कुल वही फोटो है। तो बिल्कुल आपको ध्यान आ जाएगा कि जैसी वर्ड आपके सामने आया कोमली, तो ध्यान आ जाएगा हाँ कैटरीना कैफ कमली सॉन्ग में कोमली लगी थी, सुंदर लगी थी। तो चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है पोंडर। बड़ा अच्छा वर्ड है, बार बार आया है एग्जाम्स में, इंपॉर्टेंट वर्ड है। तो पोंडर मतलब होता है विचार करना, विचार, इससे जो हमने रिलेट किया है वह पोंड के किनारे पोंडर कर रही है, विचार कर रही है। जैसे आप देख रहे हैं लड़की बैठी हुई है फोटो के अंदर और ये पोंड के पास बैठी हुई है, तो ये क्या कर रही है, पोंडर कर रही है। तो आप क्या करिएगा कि जैसे पोंडर है तो आप इसे ऐसे मत याद करिए कि विचार करना, आप याद करिए पोंडर मतलब होता है थिंक, इंग्लिश टू इंग्लिश याद करिए ना, हिंदी में नहीं। मतलब एक और जैसे ये लिखा हुआ है पोंडर मतलब होता है, इसका सिनोनिम लिखा हुआ है रेवराई। रेवराई भी मतलब विचार करना ही होता है, आगे आ जाएगा इसका वर्ड, ये भी आ, इसकी भी ट्रिक बनाई हुई है हमने। तो आप एक बार इसे लिख लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा कि हल्का सा, जैसे अब आगे जब हम इस वर्ड को करेंगे रेवराई, तो आपको थोड़ा सा ध्यान इतना लिंक हो कि हाँ इसका मतलब सोचना होता है। वैसे याद भी मत कीजिएगा, बस लिख लीजिएगा, ठीक है, कि हाँ पोंडर रेवराई दोनों आपस में रिलेट करते हैं। तो बस इतना ही है, अपनी कॉपी में इतना लिख लीजिएगा और ये ट्रिक लिख लीजिएगा, है ना। बस इतना ही करना है आपको, और बस रिवीजन करना है और पाँच मिनट कॉपी उठानी है बस, और कुछ नहीं करना, आपके वो क्या पक्के, है ना। चलिए अगले वर्ड पर चलते हैं। हमारा अगला वर्ड है आफ्टर मैथ। आफ्टर मैथ मतलब होता है रिजल्ट, परिणाम, है ना। तो इस वर्ड को जो हमने रिलेट किया है after math exam, after math came मतलब रिजल्ट केम, मतलब हम मैथ एग्जाम के बाद क्या आएगा, रिजल्ट आएगा, है ना। तो ये तो वो वर्ड बिल्कुल आराम से रिलेट हो रहा है, after math exam, after math came, इसका मतलब रिजल्ट होता है। तो इसे तो कोई ऐसा इसमें दिक्कत है नहीं वर्ड में कि इसे मैं एक्सप्लेन करूँ बहुत ज़्यादा, है ना। तो चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है बेनिसन। अच्छा वर्ड है बेनिसन, है ना। तो बेनिसन मतलब होता है ब्लेसिंग, वरदान। तो इसकी जो ट्रिक है, गॉड ने वरदान दे रखा है बनिए के सन को, है ना। अब वरदान क्या दे रखा है, देखिए देखिए सबको पता है कि जो बनिए जो होते हैं वो बिजनेस में सक्सेस हो, सक्सेस होते हैं। तो गॉड ने किस चीज़ का वरदान दिया है बनिए के सन को, बिजनेस में सक्सेस होने का। देखिए जैसे बेनिसन है, ऐसी एक वर्ड होता है मेलिसन, जो कि इसका एंटोनियम होता है, उसे भी हम आगे करेंगे ट्रिक के साथ। तो मैं बता रहा हूँ, यहाँ पे बात कर रहा हूँ कि बेनिसन का जो एंटोनियम होता है मेलिसन होता है, उसका मतलब होता है कर्स, उसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो अभी फिलहाल आप इस वर्ड को लिखिएगा और थोड़ा सा ध्यान, बस ऐसे ही मैंने बता दिया, वैसे करेंगे हम उस वर्ड को, है ना। तो चलिए अगले वर्ड की तरफ चलते हैं। अगला वर्ड है हमारा कार्पिंग। कार्पिंग मतलब होता है किसी की आलोचना करना, क्रिटिसिज्म, है ना। तो इसके भी हम तीन चार वर्ड करेंगे। तो इस वर्ड को हमने किससे रिलेट किया है, कार्पिंग को रिलेट किया है हमने। लोग उसकी कार्पिंग कर रहे हैं क्योंकि उसने गलत कार पार्किंग की है।
गलत कार पार्किंग की है, क्या कर रहे हैं उसकी, कार्पिंग कर रहे हैं। किस वजह से कर रहे हैं? क्योंकि उसने गलत कार पार्किंग की है। कार्पिंग, कार पार्किंग आपस में रिलेट कर रहे हैं। देखिए जैसे आप फोटो में भी देख रहे हैं कि जो गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं बहुत अव्यवस्थित खड़ी हुई हैं, तो लोगों की क्या हो रही है, कार्पिंग हो रही है। तो ऐसा है कि आप ना इन वर्ड्स को ना डेली यूज़ में भी यूज़ कीजिए। जैसे आप अपने दोस्त से बात कर रहे हैं, कुछ भी, आ, मैं आपको बता दूं, वर्ड होता है डिस्कॉम्बेबुलेटेड, बहुत मस्त वर्ड है। इसका जो मतलब होता है कंफ्यूजन होता है। तो ऐसी आप जैसे आप अपने दोस्त के पास गए और कहना कि I am डिस्कॉम्बेबुलेटेड, तो वो एकदम से घबरा जाएगा, अरे ये क्या कह दिया इसने, है ना। तो ऐसी इन वर्ड्स को यूज़ कीजिए, बड़ा मज़ा आता है यार। बिल्कुल जब आपके पास वर्ड्स का एक संग्रह होता है ना तो बहुत अच्छा फील करते हो आप। कहीं भी उस वर्ड को बोल दो और मस्त वर्ड है तो सामने वाला कहेगा यार बड़ा इंटेलिजेंट बंदा है। तो इस इन वर्ड्स को यूज़ कीजिए, नॉर्मल यूज़ में लाइए और ज़्यादा आपको याद रहेंगे ये वर्ड्स, है ना। तो चलिए हमारा अगला वर्ड क्या है, हमारा अगला वर्ड है एलिवेट। एलिवेट मतलब होता है किसी चीज़ को कम करना, है ना, ईज करना, लेसन करना, ठीक है। तो इसकी जो ट्रिक बनाई है हमने, आलू का वेट एलिवेट कर दो। आप देख रहे हैं कि एली, एली से, एली से क्या बनाया हमने, आलू, और we eight से क्या बनाया, वेट। तो आलू का वेट एलिवेट कर दो, मतलब कम कर दो। तो जैसे हमने सेंटेंस भी लिखा हुआ है, एग्जाम्पल लिखा हुआ, he could not prevent her pain only elevate it. तो बिल्कुल आराम से समझ में आ रहा होगा ये सेंटेंस कि इसमें किस तरह से हमने इसे यूज़ किया है वर्ड को, है ना। हमारा अगला वर्ड है सिनिक। सिनिक मतलब होता है सनकी, और इस वर्ड को हमने किससे रिलेट किया है, पाक सैनिक से। पाक सैनिक सिनिक हैं। देखिए सबको पता है कि वो गोलाबारी कर देते हैं भारतीय सेना पर, हालांकि भारतीय सेना इसका मस्त बढ़िया करके जवाब देती है, मुंह तोड़ जवाब देती है पूरा पूरा। तो इसी से हमने रिलेट कर दिया कि पाक सैनिक सिनिक हैं। तो अब हमें क्या करना है, हमने अब दस वर्ड याद कर लिए हैं आज के, और हमें क्या करना है, हमें करना है रिवीजन। और अब चलते हैं हम रिवीजन की तरफ। देखिए रिवीजन भी बहुत ज़रूरी है, आप एक बार यहाँ पे रिवीजन कीजिए और बिल्कुल मेरे जैसे आप वर्ड देख रहे हो, मैं जैसे वर्ड बोलता हूँ आपके माइंड से एकदम मीनिंग आना चाहिए, आपके मुंह से अपना मीनिंग निकलना चाहिए कि इसका मतलब ये होता है। तो खुद पहली बात तो निकलेगा ही, क्योंकि आपने ट्रिक इतनी अच्छी है सारी की सारी, बिल्कुल आराम से याद आ जाएगा वर्ड। देखिए जैसे वर्ड है सिनिक। सिनिक मतलब क्या होता है, सिनिक मतलब होता है सन की, और हमने इससे किससे रिलेट किया था, बताओ बताओ बोलो। हाँ, हमने इससे रिलेट किया था सैनिक, पाक सैनिक, है ना। पाक सैनिक को क्या होते हैं, सनकी होते हैं। तो सिनिक सनकी आपस में कितना रिलेट कर रहे हैं। और हमारा अगला वर्ड है जो हमने याद किया था, पोंडर। और पोंडर का जैसे आपको कोई पोंडर दिखेगा तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए कि एक लड़की बैठी हुई है पोंड के किनारे और वो क्या कर रही है, पोंडर कर रही है, विचार कर रही है, है ना। जैसे मैंने पोंडर बोला आपके माइंड में एकदम वो लड़की आ जानी चाहिए जो पोंड के किनारे बैठी हुई थी और वो क्या कर रही थी, पोंडर कर रही थी, विचार कर रही थी, है ना। अगला वर्ड है हमारा कार्पिंग। कार्पिंग मतलब होता है, क्या होता है बोलो, कार्पिंग मतलब होता है आलोचना। और किसी की आलोचना क्यों हो रही थी, क्योंकि उसने अपनी कार पार्किंग गलत जगह की थी, तो उसकी क्या हो रही थी? कार्पिंग हो रही थी, आलोचना हो रही थी। आप जैसे आपको फोटो में देख रहे थे कि बहुत सारी गाड़ियाँ व्यवस्थित खड़ी थी और वो कार पार्किंग क्या गलत की हुई थी, तो उस, उस वजह से क्या हो रही थी? कार्पिंग हो रही थी, आलोचना हो रही थी। हमारा अगला है वर्ड जो हमने याद किया था, टायरो। टायरो मतलब होता है, टायरो मतलब क्या होता है? टायरो मतलब होता है बिगनर, बिगनर। और हमने इसे किससे हमने इसे किससे याद किया था? हमने याद किया था इसे टायर से। और जो बंदा क्या था वो टायर के बिजनेस में जो बंदा था फोटो के अंदर, टायरो था। टायरो मतलब होता है बिगनर। और हमारा अगला वर्ड है जो हमने याद किया था, मोदिकम। मोदिकम मतलब क्या होता है? क्या होता है मोदिकम मतलब होता है सीमित मात्रा, सीमित मात्रा किसी चीज़ की कम मात्रा, है ना। और हमने इसे किस चीज़ से याद रिलेट किया था? हमने रिलेट किया था इसे मोदी जी से। मोदी जी कम देते हैं क्योंकि उनके पास मोदी कम है। मोदी कम है तो बिल्कुल बिल्कुल जो इसका लिंक वर्ड है बिल्कुल इसके अंदर ही है, मोदी और कम, है ना। और हमारा अगला वर्ड है जो हमने याद किया, बेनिसन। बेनिसन मतलब होता है, क्या होता है? बेनिसन मतलब होता है ब्लेसिंग। और इसका एंटोनिम क्या होगा? मेलिसन। मेलिसन मतलब क्या होता है? कर्स, है ना। तो हमने इसे बेनिसन को किससे याद किया था? बेनिसन को याद किया था हमने बनिए के सन से। बनिए के सन से, बनिए के सन को क्या मिला है? बेनिसन मिला है। किस चीज़ का? बिजनेस में सक्सेस, सक्सेसफुल होने का। तो बेनिसन मतलब क्या हो जाएगा? ब्लेसिंग्स, वरदान। हमारा अगला वर्ड है लुक्रे। लुक्रे मतलब क्या था? फुकरे याद आ रहा होगा आपको। कहाँ भागते हैं फुकरे? किसके पीछे भागते हैं? लुकरे के पीछे। और लुकरे मतलब क्या होता है? मनी। तो बिल्कुल आराम से याद हो रहे हैं आपके वर्ड, मुझे पता है। और हमारा अगला वर्ड है आफ्टर मैथ। हमने किससे रिलेट किया था ये? हमने किया था after math exam, after math came मतलब रिजल्ट केम। तो आफ्टर मैथ मतलब क्या होता है? रिजल्ट। हमारा अगला वर्ड है एलिवेट। एलिवेट मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को कम करना। हमने इसे किससे याद किया था? आलू का वेट से, है ना। आलू का वेट क्या कर रहे हैं? एलिवेट कर रहे हैं, कम कर रहे हैं। हमारा अगला वर्ड है कोमली। कोमली मतलब होता है सुंदर, ब्यूटीफुल लेडी, है ना। हमने इसे किससे रिलेट किया था? कमली कमली सॉन्ग ध्यान आ गया होगा ना आप लोगों को एकदम से। हाँ, कमली कमली से रिलेट किया था। और कमली कमली में कैटरीना कैफ कैसी लगी है? कोमली लगी है, है ना, ब्यूटीफुल लगी है। तो I hope आपको ना कम से कम मुझे लग रहा है कि आपको आठ वर्ड तो याद ही आई गए होंगे। और जिस बंदे को ना दस वर्ड याद आ रहे हैं ना, तो मैं कसम से कह रहा हूँ वो बंदा ब्रिलियंट है एकदम, और उसका माइंड बहुत तेज काम करता है। और आप बताइए कि आपको, आप अपना स्कोर जरूर शेयर करिए कमेंट बॉक्स में कि आपको कितने वर्ड याद आ रहे हैं। देखिए वोकैब की जिम्मेदारी बिल्कुल मुझ पे छोड़ दीजिए, मैं वोकैब कराऊंगा आपको। और जितने भी मैं वोकैब करा रहा कराऊँ ना, बच्चे कह रहे थे कि सर बता दीजिएगा कि प्रीवियस ईयर की कौन किस में आया हुआ है। देखिए मैंने जितने भी पूरे वोकैब उठाए हैं ये सब प्रीवियस ईयर है, एक भी वोकैब इसमें ऐसा नहीं है कि जो भी कि वो फालतू हो, बिल्कुल प्रीवियस ईयर से उठाया वोकैब है, हर एक वोकैब प्रीवियस ईयर से उठाया हुआ है, है ना। तो इस बात की टेंशन मत लीजिए, मैं वोकैब करा रहा हूँ, इंपॉर्टेंट वोकैब करा रहा हूँ, बिल्कुल इस बात की बिल्कुल टेंशन मत। तो चलिए आज का सेशन हम यहीं पे समाप्त करते हैं, धन्यवाद। अगले सेशन में मिलेंगे दस वर्ड के साथ। जय हिंद, जय भारत।